हम आज यहाँ सुना ही दे रहा है सुनिये अब बोलो इजाज़त है मेरे यूपी के भाईयों बोलने दो देखिये यहाँ पे बैठे हुए मेरे मन में एक पुरानी बात आई 32 साल पुरानी बात है मैं 1991 की बात है मेरे पिता की शव यात्रा तीन मूर्ती भवन से निकल रही थी अपनी वहां के साथ और अपने भाई के साथ हम एक गाड़ी में बैठे थे सामने भारतिय सेना की एक ट्रक थी फूलों से लदी हुई थी उसके उपर मेरे पिता जी का शव था थोड़ी देर काफिला चला पाच-दस मिन्ट चला फिर राहुल कहने लगे मैं वह तरना चाहता हूं तो माने मना किया उस समय सुरक्षा का भी बहुत उठा तो माने का नहीं तुम उतर नहीं सकते राहुल ने जिद की नहीं मैं उतरूंगा मैंने मां से का मां उतरने दो राहुल गारी से उतरा उस सेना की ट्रक के पीछे खड़ा होके चलने लगा और तीन मूर्ती से लेके कड़ी धूप में अपने पिता के जनाजे के पीछे पीछे पैदल चलते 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 यहां पहुँचा इस जगे से इस जगे से कुछ चारसो पाँच सो गस दूर यहां पर मेरे शहीद पिता के अंतिम संसकार मेरे भाई ने किये सुनिये वो चितर मेरे दिमाग में अभी है मेरे मन में है मेरे पिता का शव इस तिरंगे जंडे में लपेटा गया था इस तिरंगे के नीचे मेरे पिता का शव था और उसके पीछे चलते चलते मेरा भाई यहां आया उस शहीद पिता का अपमान भरी संसद में किया जाता है उस शहीद के बेटे को आप देश द्रोही कहते हैं आप मीर जाफर कहते हैं उसकी आप मा का अपमान करते हैं आपके मंदरी मेरी मा का अपमान भरी संसंद में करते हैं आपके एक मुख्य मंदरी कहते हैं कि राहुल गांदी को पता भी नहीं है कि उनका पिता कौन है आपके प्रधान मंत्री भरी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि ये परिवार नहरू नाम को इस्तिमाल क्यों नहीं करता पूरे परिवार का अपमान करते हैं कश्मीरी पंडित समाज के रिवास का अपमान करते हैं जिसके तहत एक बेटा अपने बाप के मरने पर पगड़ी पहनता है परिवार की परंपरा को आगे बढ़ाता है लेकिन आप पर कोई मुकद्मा नहीं होता आपको दो साल की कोई सजा नहीं मिलती आपको जेल की सजा नहीं मिलती आपको संसद से कोई बाहर नहीं निकालता आपको मना नहीं करता कि आठ सालों के लिए आप चुनाओं नहीं लड़ सकते क्यों मैं पूछना चाहती हूं क्यों आज तक हम चुप रहे हैं हमारे परिवार का अपमान करते गए करते गए करते गए मेरे भाई ने क्या कहा संसद में वो मोदी जी के पास गए और उनसे गले लगे मेरे भाई ने कहा मैं आपसे नफरत नहीं करता हूं मेरे दिल में आपके लिए कोई नफरत नहीं है हमारी विचार धारा अलग है लेकिन हमारी नफरत की विचार धारा नहीं है तो मैं पूछना चाहती हूँ, एक आदमी का कितना अपमान करोगे, कितना अपमान करोगे, क्या यही है इस देश की परंपरा, आप परिवारवादी कहते हैं, तो भगवान राम कौन थे? भगवान राम को बनवास में भेजा गया, उन्होंने अपने परिवार अपनी धर्ती के प्रती अपना धर्म निभाया, क्या भगवान राम परिवारवादी थे? क्या पांडव परिवारवादी थे? कि वो अपने परिवार की संसकारों के लिए लड़े? और हमें क्या शर्मानी चाहिए कि हमारे परिवार के सदस्य शहीद हुए इस देश के लिए कि इस जंडे में उनका खून है इस धर्ती में उनका खून है इस देश के लोकतंत्र को मेरे परिवार के खून ने सीचा है और जो सोचता है जो सोचता है कि हमें अपमानित करके हमें डराएंगे हमें धमकाएंगे जो सोचता है कि तमाम एजन्सियों को लगा कर हम पे छापे मार कर हमसे कुछ भी करने हमको हमें डराएंगे वो घलत सोचते हैं हम डरने वाले नहीं हैं हम और मजबूती से लड़ेंगे हम इस देश के लोग तंत्र के लिए कुछ भी करने के लिए तयार है इस देश के लोग तंत्र को इसकी नीव कॉंग्रेस पार्टी के महान महापुर्शों ने की डाली है कॉंग्रेस पार्टी लड़ी इस देश की अजादी के लिए और आज भी इस देश की अजादी के लिए ही लड़ रही है कभी-कभी मैं सोचती हूँ, मुझे समझ में नहीं आता कि पब्लिक क्या सोच रही है, क्या देख नहीं रही है, क्या हो रहा है क्या आपको दिख नहीं रहा है कि आपकी सारी संपत्ती लूटी जा रही है एक आदमी को दी जा रही है गिने चुने उद्योग पत्यों को सब कुछ दिया जा रहा है किसकी संपत्ती है ये राहुल गांदी की संपत्ती है ये आपकी संपत्ती है ये PSU किसके हैं किसके लिए बनाए गए आपके लिए बनाए गए जो ऐसे एक के बाद एक इनको बेचे जा रहे हैं दीए जा रहे हैं इसी से तो आपका रोजगार आता है छोटे उद्योगों से छोटे व्यापारियों से आपका रोजगार आता है किसी बड़े अडानी से नहीं आता रोजगार नहीं देते छीन दे आपका रोजगार तो आप समझ क्यों नहीं पा रहे हैं आप गैस के सिलिंडर के लिए हजार रुपे दे रहे हैं और यहां आपकी सारी संपत्ती किसी को सौपी जा रही है राहूल गांदी जी ने क्या कहा अरे कौन सा इतना बड़ा जुल्म कर लिया कि आप से दो सवाल पूछ लिए जवाब नहीं दे पाएं ना धबरा गए और जो अंकारी होते हैं तानाशा होते हैं क्या करते हैं जब सवालों का जवाब नहीं दे पाते हैं तो पूरी सत्ता को लेकर जनता को दबाने की कोशिश करते हैं जो सवाल उठाता है उसको दबाने की कोशिश करते हैं। आपने कभी सोचा है कि ये पूरी सरकार, ये सारे मंत्री, ये सारे सांसद, एक आदमी को बचाने की क्यूं इतनी कोशिश कर रहे हैं। इस अडानी में है क्या कि इसको आप सारी संपति दे रहे हो देश की बीसो हजारो करोड शेल कंपनियों में इनकी हैं और आप इन पे इंक्वाइरी नहीं कर सकते ये अडानी है कौन कि आप सब उनका नाम उठते ही बखला जाते हैं और उनको बचाने में लग जाते हैं देखिए आप इस देश के देशवासी हैं ये देश आपका है ये लड़ाई आपकी है आज तमाम नौजवान बेरोजगार क्यूं हैं हम इस्तिहार तो देख रहे हैं होडिंग देख रहे हैं मदर ओफ डिमोक्रिसी लिखा है कहते हैं कि हमारी अर्थ के वस्ता बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है तो इतने नौजवान बेरोजगार क्यों हैं तो जहां जहां हम जाते हैं बेरोजगार नौजवान क्यों दिखते हैं इतनी महंगाई क्यों हैं इतनी महंगाई क्यों है क्या आप इतने बड़े काम कर सकते हो लेकिन एक गास सिलिंडर का दाम कम नहीं कर सकते आप छोटे व्यापारियों की मदद नहीं कर सकते आप रोजगार नहीं बनवा सकते तो फिर आपकी सरकार किस काम की है लोगों को दबाने के लिए है या अडानी जी को आगे बढ़ाने के लिए है तो आज ये समय आ गया है कि हमें गंभीरता से सोचना पड़ेगा ये सरकार पूरी कोशिश करती है कि आपका ध्यान भटकाया जाए अब आप सोचिए कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक आदमी चला उसके साथ लाखों लोग चले क्या पैगाम लेके चला किस लिए चला उसके दिल में क्या भावना थी कि लाखों लोग देश भर से उससे जुड़के चले समता एकता की भावना थी आज आपके सारी मीडिया आपके सारे मंत्री कि आपके सारे सांसाद आपके सारे कारेकरता कह रहे हैं कि राहुल जी ने विदेश जाकर देश का अपमान किया। राहुल जी ने एक वर्ग का अपमान किया। क्या एक आदमी जो कन्या कुमारी से लेकर पांच हजार किलो मीटर कश्मीर तक चल के ये रोज रोज कहता है कि इस देश को एक होना चाहिए सब को समान दृष्टी से देखना चाहिए क्या ये आदमी देश का अपमान कर सकता है क्या ये आदमी एक वर्ग का अपमान कर सकता है तो ये आदमी क्या कर रहा है ये आपकी आवाज उठा रहा है ये क्या कह रहा है कह रहा है कि गरीबों को अपना हक दो नौजवानों को अपना हक दो महिलाओं को अपना हक दो यहीं तो कह रहा है और हक क्या है हक यह है कि जो आपका है वो आपके हाथों में जाना चाहिए किसी बड़े उद्योगपती के हाथ में नहीं जो प्रदान मंत्री जी के मित्र है यह है आपका हक उसी हक की लड़ाई लड़ रहा है तो आप समझे ये एक इंसान की बात नहीं है ये एक राहुल गांदी की बात नहीं है ये पूरे देश की बात है जब हम कहते हैं लोक तंत्र को बचाना है तो हम किस बात की बचाने की कह रहे हैं क्या कह रहे हैं हम लोक तंत्र क्या होता है खुल के जवाब मांगो, सवाल उठाओ, यही तो लोग तंत्र है, कि आपको कोई अपत्ति है, कोई समस्या है, आप किसी के पास जाकर अपना हक मांग सकते हैं, आप कह सकते हैं, हमारे लिए ये क्यों नहीं किया, इतनी महिंगाई क्यों है, हमारे लिए रोजगार क्यों नहीं बनाएं लेकिन आज यही हख आप से छीना जा रहा है और आपका ध्यार इधर उधर भटकाया जाता है और इतनी चीज़ों को फैलाया जाता है जो सच नहीं है जूटों को फैलाया जाता है आप सोचिए राहुल गांधी दुनिया के सबसे दो सबसे बड़े जो शिक्षा के संस्थाने वहां से पढ़के आए है हारवर्ड और केम्रिज की उनकी डिग्री है केम्रिज से उन्होंने एकनॉमिक्स में मास्टर्ज डिग्री एमफिल डिग्री उनको मिली आप उसको पपू बनाते हैं पूरे देश भर में आपकी सहायता के साथ मेरे मीडिया के दोस्तों डिग्री आपने देखी नहीं सचाई आपने देखा नहीं उनको पपू बना दिया फिर पता चला कि ये पप्पू तो यात्रा में निकलाया और पता चला कि ये तो पप्पू है ही नहीं इसके साथ तो लाखों लोग चल रहे हैं ये इमांदार भी है ये सब बातों को समझता भी है ये जंता के बीट जा रहा है जनता की समस्याओं को सुन रहा है तो जनता इसके साथ चली जा रही है तो घबरा गए घबरा गए कि राहुल गांधी ने संसद में वो सवाल उठाए जिनका उनके पास जवाब नहीं है क्या किया सुन लीजिए एक तरफ से हसी भी आती है कि एक आदमी को रोकने के लिए इतना सारा करना पड़ा जिस आदमी ने राहुल जी के खिलाफ सूरत में कंप्लेंट लगाई आपको मालूम है कि पिछले साल उसने खुद के चेहरी में जाके बोला इस पे आप स्टे लगा दीजिए एक साल के लिए अपने ही केस पे स्टे लगवाया फिर वापिस कब गए केस खुलवाने के लिए राहुल गांधी के संसद में अडानी के भाशन देने के एक हफ़ते बाद एक हफ़ते बाद वो आदमी वापिस जाता है कहता है केस खुल दीजिए अब हम तयार हैं एक महीने के अंदर अंदर जज कह देते हैं कि राहुल गांधी को दो साल की सजा मिलेगी आपने देखा इस देश में कितने केस हैं कि जेल में दसों साल के लिए पढ़े रहते हैं उनकी सुनवाई नहीं होती ये तो सुनवाई भी फटते हो गई जज्मेंट भी फटते हो गई सजा भी फटते हो गई और आपने कह दिया अगले दिन कि आठ सालों के लिए ये चुनाओं नहीं लड़ सकते संसद से बाहर कर देंगे इनको वावा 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 बहुत धेर्य हैं आप में अरे कायर है कायर है इस देश का प्रधान मंत्री लगा दो केस मुझे पर लगा दो केस मुझे पर जेल ले जाओ मुझे भी लेकिन सचा ही ये है कि इस देश का प्रधान मंत्री कायर है अपनी सत्ता के पीछे छुपा हुआ है और इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है हिंदू धर्म की पुरानी परमपरा है कि अहंकारी राजा को जनता जवाब देती है और इस देश की बहुत पुरानी परमपरा है कि अहंकारी राजा को ये देश पहचानता है मेरे परिवार ने मुझे एक चीज सिखाई है कि ये देश दिल से बोलता है और दिल से सुनता है ये देश सचाई को पहचानता है और मैं जानती हूँ कि आज वो दिन है जब से सारा कुछ बदलने लगेगा मेरे मीडियो के साथियों मैं आप से कहना चाहती हूँ बहुत हो गया है मैं जानती हूँ आप पर कितना दबाव है मैं जानती हूँ कि आपको लाइन भेजी जाती है कि आज आपको ये कहना है आज आपको ये लिखना है लेकिन आपकी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है आज लोक तंत्र खत्रे में हैं अगर सरकार सवाल उठाने वाले को आठ सालों के लिए संसत से निकाल सकती है अगर कह सकती है कि तुम्हें चुनाव लड़ने की ही इजासत नहीं है तो बहुत गरबढ़ है बहुत गलत हो र शुरू शुरू में जब आप काम के लिए आए तो आपके दिल में भी ये होगी बात कि देश के लिए मैं सचाई बोलूंगा मैं सचाई बोलूंगी आज आप बोल नहीं पा रहे हैं हिम्मत करिए खड़े हो जाईए आप भी और जैसे खड़गे जी ने कहा कि तमाम पार् इसलिए होना पड़ेगा क्योंकि आज ये देश खत्रे में है आज इस देश की सारी संपत्ती एक आदमी को सौपी जा रही है और उस आदमी को बचाने के लिए पूरी सरकार खड़ी हो जाती है बहुत गलत हो रहा है अगर आज मेरे भाईयों और बहनों आप इसको पहचा नहीं पाएंगे तो इस देश को बहुत खत्रे में डाल देंगे इसलिए यहां खड़े हुए महात्मा गांधी जी की समाधी के कुछी गजवदूर खड़े हुए मैं आपको याद दिलाती हूँ कि कितनों ने इस देश के लिए अपना खून बहाया है कितनों ने इस देश की धर्ती इस देश की आजादी के लिए अपना खून बहाया है यह अफसर हैं यहां तैनात खड़े हैं इसी तरह से इनके भाई सरहत पे खड़े होते हैं हमारे लिए आज भी अपना खून बहा रहे हैं क्या इसके लिए क्या डानी जी के लिए कि अपने देश के किसान के लिए अपने देश के गरीब के लिए अपने देश के छोटे व्यापारियों के लिए महिलाओं के लिए अपने बच्चों के भविश्य के लिए हम सब अपनी जान देने के लिए तयार है तो मैं आपसे आग्रे करती हूँ मेरे देशवासियों, आखे खोल लो, समय आ गया है, डरो मत, राहुल गांधी के शब्दों में डरो मत, इनका सामना करने का समय आ गया है, जुट हो जाओ, सामना करो, इस देश की सच्चाई को उभारो, इस देश की एक्ता को बनाए रखो, और इस देश को आगे बढ़ाओ, जे हिंड, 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 जे हि